कैसे वो पढ़ाई बढ़ाई कर रहे हो आज पर पढ़ाई करते रहो और अभी तो हम लोग इसको कर रहा है थे NTA वाले के टेश्ट पेपर है ना अभी करते हैं क्योंकि यह सुबह हुआ नहीं था एक वर कर लेते हैं इसके साइज 67, 68 जो भी पड़े हुआ है है ना एक एक करके कल से सोच रहे हैं कि फर्स्ट वाला ले ले चलिए पहले सुरू करते हैं एक बढ़ चलिए बताए है इसका कौन सा होना चाहिए तो देखो इसमें कहा है जैसे which of the following is not chlorinated insecticides कौन सा वाला chlorinated insecticides नहीं होगा तो इसके लिए सारे बच्चे जानते हैं DDT की जो इस्ट्रक्चर होती है वो कुछ ऐसे होती है ठीक है CCL3 और ये कुछ ऐसे करके तो ये क्लोरिन वाला है मतलब ये होगा DDT होगा अगर हम बात करें मिथाक्सी क्लोर की है ना और तो मिथाक्सी क्लोर में क्या है कि जैसे कुछ ये रिंग होंगी तो इसमें क्या है ना दो रिंग में ये अटेच है क्लोरीन क्लोरीन ऐसे करके होगा ठीक है OME고 तो इसमें मतलब ये है कि हो गई होगा दूस्रे वाले मैं मिथाक्सी क्लोरीन में होगा BHC की बात करें तो बेंजिन हीगजा क्लोराइड जो होता है उसमें भी होगा चीक है पैराथर्ण का जो इस ट्रेक्चर होता है वो कुछ इस तरीके से होता है ये एनो होता है और यहाँ पर साइड ये रिंग होती है एक बार देख ले ना फिर भी ये ध्यान रखना कि इसमें कहीं भी इस वाले में कहीं भी ये किलोरीन नहीं आ रहा है तो कौनसा वाला आंसर होगा हमारे पास इसमें किलोरीन है इसमें किलोरीन है इसमें नहीं होगा यानि कि आंसर कौनसा हो गया थर्ड वाला ठीक है इस चीज को ध्यान रखना सेकंड कोश्चन देखिए सेकंड कोशन हमारे पास यह है तो देखो अगर हम X की बात करें तो यहाँ पे रियक्षन चल रहा है O3 से माइनस 2 AG से रियक्षन करेगा तो ध्यान रखेगा एक कॉंप्लेक्स बनता है इस तरीके ता AG H2O3 हाई उसका माइनस देस बन यह हमारे पास X बना अब इसमें दुबारा से AG प्लस कर देते हैं हम लोग तो AG प्लस करने से दो चीज़ें बनती है एक तो बैसे AG2O बनता है प्लस SO2 गैस बनती है लेकिन फाइनली ध्यान रखना कि अगर यह दोनों मिल जाती है तो यह हमारे पास ऐसे करके बनता है H2O3 तो यह बाई बना अब बिद टाइम थोड़ा टाइम के लिए इसको छोड़ देते हैं ब्लैक पीपीटी आता है ब्लैक पीपीटी किसका होता है इस तरीके जा ठीक है तो हमारे पास Z यह बना यानि कि X, Y, and Z तो कौन सा उप्सन सही यह बताओ देखो इन दोना में तो बनी लिए रहा AG2S तो दो ही रहे दो में आपको मालूमी है यहाँ पे यह यह 5 हो गई नहीं तो यह बना जाएगा ठीक है कौन सा आंसर होगा अपने पास देवांक हाँ देवांक सी नहीं होगा देवांक इसका फर्स्ट आंसर होगा है न इस तरीके से बनेगा चलो next देखो मान लीजी अगर हम देखें इसमें थर्ड वाला यह फिनॉल इजा फिनॉल की अगर हम लोग बात करते है तो बीकर बेस देन अमोनिया देखें फिनॉल ऐसेडिक होता है जबकि अमोनिया नहीं होता है ठीक है अमोनिया इसके केस में बेस है it is a stronger acid than carbonic acid थोड़ा सा हम कहेंगे question अधूर है लेकिन फिर भी थोड़ा मैं आपको idea देता हूँ option के साब से idea देता हूँ क्योंकि इसमें यह होना चाहिए था कि क्या बताना है मतलब correct बताना है या incorrect बताना है यह चीजें थोड़ा सा होना जरूरी था जो की complete नहीं है question अब फिर भी थोड़ा idea ले ले लेते हैं it is a stronger acid than carbonic acid नहीं carbonic अच्छा हाँ यह वाला तो होगा stronger carbonic acid मान लीजिए यह वाला जो होता है वो beaker acid होता है it is a acid an acid weaker than carbonic acid तो अगर हम बात करें stronger acid तो है यह लेकिन beaker acid नहीं होगा है न neutral compound तो कहने का मतलब इसमें बताना क्या है right बताना है wrong बताना है तो अभी इसको question को छोड़ देते हैं यह incomplete question है इसमें बताई है इसमें पूछा है most unlike मतलब कौन सी वाली नहीं बनेगी ठीक है बताई है कोई बच्चा बता रहा है इसका answer कौन सा होगा हाँ जी इसका answer कौन सा होगा देखिए अगर हम लोग बात करें तो इसमें unlikely बताना है यानि की wrong बाली पूछी है देखिए अगर हम लोग यहां करेंगे यह यहां जाएगा molecules यहां जाएगा तो aromatic characteristics में आ जाएगा ठीक है प्लस माइनस पास पास इंस्टेवल होगी यह अंदर चला जाएगा यह आ जाएगा यह भी इस्टेवल है लेकिन आप लोग खुद से, इसमें अरोमेटिक करेक्टर है, उसके बावजूद इसमें फाइब बॉन्ड है, पर यह अगर फाइब बॉन्ड होते हैं, इसमें कम होता, तो हम एकाद बॉन्ड को इधर आ जाता, रेजोनेंस के तुरू, लेकिन यहाँ पर क्या है, वो इस्टेवल न करे तुरू, पर आwo क्रू, पर एता है, जहाँ उते हैं कि करेंश नह्या है ल्या है, लूञ्यस भूद बंछल देखिए अगर हम इसकी बात करें तो इसमें कौन सा कोशन एंसर होगा बताओ कौन बच्चा बताएगा अच्छा अभी है यह नहीं है कोई बात नहीं है देखो इसमें क्या करेंगे जैसे मान लो अगर हमारे पास यह कोशन आ गया तो इस समय इसकी oxidation number देख लिए कितनी है यहाँ पर AS2 O3 में देखेंगे तो 2x plus 3 minus 2 is equal to 0 तो यह x is equal to हो गया plus 3 तो इसकी oxidation number कितनी है plus 3 plus 3 और यहाँ पर देख लिए ASO4 तो इसकी oxidation number plus 3 है कि यहाँ पर अगर हम करें minus 3 तो x plus 4 minus 2 is equal to 3 तो यहाँ 8 हो गया ठीक है तो कितना आजायगा plus 5 तो इस समय इसकी oxidation number कितनी हो रही है plus 5 है ना तो arsenic के case में अगर हम देखें है इस पेसली यहाँ पर तो यह कितना है अपने पास plus 3 plus 3 कितना होगा अपने पास बतो 6 यह क्योंकि एक arsenic नहीं है इसमें 2 arsenic है देख रहे हैं आप लोग एक arsenic पर plus 3 होगा तो plus 3 मतलब plus 6 तो टोटल इदर plus 6 है और इदर भी दो arsenic है तो इदर कितना है plus 10 है तो मतलब यह कि अगर 10 में से या तो आप माइनस कर दो 6 तो 4 आ जाएंगे या आप देखी रहे हैं 4 इलेक्रों का ट्रांसपर चल रहा है कि भई यहाँ पर कितने हैं हमारे पास 6 है यहाँ 10 है और यहाँ कितने 6 तो अगर माइनस करोगे तो कितने हो जाएंगे यहाँ पर माइनस करोगे तो आ जाएंगे 4 तो कभी भी equivalent weight निकालते हैं तो equivalent weight निकालते हैं उसका molecular mass molecular mass of arsenic divided by कितने इलेक्रों का ट्रांसपर हो रहा है यहाँ पर तो यह उसका equivalent mass होगा ठीक है तो कौन सा वाला अंसर होगा हमारे पास electron का transfer देखना है आपको कितने electron transfer हो रहे हैं ये बहुत बड़ी बात है नहीं तो question wrong हो सकता है जैसे मान लीजिए मैंने आपको कराई रखा already कि कुछ इस तरीके से आ जाए अब इस case में कितने electron का transfer चल रहा है भी इसमें plus 7 है plus 7 से यहां गया तो 5 electron का transfer चल रहा है तो equivalent weight divided by इसका mass कितने electron का transfer हुए वो इसका equivalent weight माना जाएगा ठीके इस तरीके से अब देखे अगर हम बात करें आगे बाला अगर हम लोग फ्राउनलिच आडजोप्शन आइसोथर्म की बात करते हैं तो यह amount of adsorption is directly proportional कि इसके होता है हमारे पास pressure वन वई और दिस वाइगा है तो यह हो गया अब मान लीजिए अगर हम high pressure की बात कर रहे हैं तो यह जो value देख रहे हो आप लोग यह 0 से 1 के बीच में होती है high pressure मतलब 1 लगाना है 1 by 1 करेंगे तो 1 आजाएगा तो किसके बराबर आजाएगा हमारे पास ठीक है इसको इस तरीके से ध्यान लगना आगे वाला देखिए देखो यह solid state का question है solid state में सारे बच्चे जानते हैं क्या जानते हैं कि जो cesium chloride होता है cesium chloride का coordination number कितना होता है 8 ratio 8 होता है किस structure में पाई जाता है BCC में पाई जाता है और ध्यान रखिएगा इसमें क्या होता है जैसे मान लीजिए एक ZNS है ZNS की दो structure पाई जाती है एक को हम लोग zinc blender बोलते है zinc blender और एक क्या होता है हमारे पास zinc bertis दो structure होती है zinc blender and zinc bertis ध्यान रखिएगा zinc blender जो होता है वो CCP में होता है cubic close packing और यह जो होता है hexagonal close packing तो यह इसकी structure जो है जो है जिंक blender की तरह होती है यानि की इसमें जो है जैसे की zinc blender में जैडन आइन 50% tetrahidal में पाई जाते थे 50% void जो है tetrahidal में और 50% zinc पाई जाते थे बाकि alternate होते थे तो इसमें अगर हम कहेंगे तो क्या कहते हैं कि 8 cesium iron 8 chloride iron दोरा surrounded हो तो 1 cesium iron 1 chloride iron दोरा surrounded होगा तो कौन सा जाएगा हमारे पस थाग ठीक है यह answer होगा next अगर हम बात करें most acidic compound यह तो बताई सकते हो most acidic compound के अगर हम लोग बात करते हैं तो देखे जितना ज़्यादा electron build drawing group कहीं पे लगा हुआ है उतना ज़्यादा more acidic होगा अगर इसमें भी order लगवाएं तो सबसे ज़्यादा D होगा फिर उसके बाद build drawing ढूरिएगा C होगा फिर उसके बाद कौन सा होगा B होगा then हमारे पास A होगा तो सबसे ज़्यादा जो acidic होने वाला है वो कौन सा हो जाएगा D answer है next देखिए L form of glucose पूछाए L form of glucose करें तो सबसे पहले D form समझ लीजी आप लोग glucose क्या होता है जैसे मान लीजी 1, 2, 3, 4, 5, 6 CH2OH this is the right, right left and right ठीक है यह होता है अब इसके case में हम लोग क्या करेंगे this is the D glucose अगर हमें L glucose बनाना है तो इस दौनों फॉर्म को हमें change करना पड़ेगा otherwise क्या होगा नहीं तो कोई दूसरी form बन जाएगी manos भी होता है, galactos भी होता है इस बात का भी हमें देहन रखना है ठीक है तो यह दौनों जो है OH की form change हो जाएंगी तो किसमें change हो रही है यहीं से मालूम कर लेते हैं न तो देखे यह तो D glucose है राइट, राइट, लेफ्ट, राइट ने D glucose नहीं है तो हमारे पास कौन सी आजाएगी इसमें यह वाली ठीक है यह जैसे manos है यह galactos है यह सारी form है तो अगर हमें change करना है तो दोनों को change करना पड़ेगा L glucose के लिए ठीक है अब देखे कौन सा है देखो यह वाला है हाँ जी एकद बच्चा बता रहे compound which is strong oxidizing agent and has orange colored crystal it is used to preparation of azure compound identify the compound कौन सा वाला compound होगा azure compound बनाने के लिए काम मिलाया जाता है तो basically कौन सा होगा हमारे पास बताओ potassium dichromate potassium dichromate होगा जो की orange red color होता है second thing क्या है strong oxidizing agent की तरह काम करता है like as the potassium permagnate ठीक है इसका भी ध्यान लखना है आपको तो answer समझ में आ गया potassium permagnate sorry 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 potassium permagnate नहीं है कौन सा वाला है potassium dichromate कौन सा वाला है potassium dichromate this is the potassium dichromate क्योंकि उसका color कैसा होता है green और purple है ना magnet पर magnet आप लोग जानती हो potassium तो Kmn4 होता है उसका green और purple color होता है जबकि इसका orange red color होता है तो answer fourth जाएगा ठीक है next देखिए है आपे अब इसने पूछा condensation polymers क्या होते है देखिए condensation polymers का मतलब क्या होता है एक तो होता है addition एक होता है condensation condensation का मतलब जो छोटे-छोटे molecules किसी में से remove किये जाते है उसको हम लोग बोलते है condensation reaction तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि dacron dacron जो बनता है वो condensation process से बनता है dacron में क्या होता है जैसे ethylene glycol होता है ठीक है यह ethylene glycol है मैं इसको कुछ ऐसे लिख सकता हूँ CH2OH and CH2OH ठीक है यह number of moles आँगे काफी सारे यहाँ पे और यहाँ पे tarryphthalic acid ले लेते है like this अभी क्या होने वाल है कि इधर O है ना समझ रहे हो आप लोग N number of moles है यहाँ से जब आप लोग H2O निकाल दोगे तो connect होता जाएगा तो वहाँ पी क्या बन जाएगा हमारे पास dacron तो जब किसी चीज का removal होता है अगर मान लिजीए question है हमारे पास the tenth element in the periodic table resemble with tenth element जो होता है वो किसके साथ resemble करता है तो tenth की अगर हम बात करें तो क्या है हमारे पास neon है अब neon किस में जाएगा तो यहाँ पे second element डाल दिया वाकि आपको period भी डाल करके दे सकता है तो यह भी चीज आपको ध्यान रखने है ठीक है तो अगर हम second period की बात करें यानि कि first element या second period की या first period की बात करें तो देखो second period में क्या होता है इसमें दो चीज है 1H2, 2H2 and 2P6 मतलब जो balance electron है इसका कितना है 8 है और यह जो 8 है वो किस में चलेगा यानि कि S और P किस में चलने वाला है जैसे group second में चलेगा ठीक है तो यह जो है group second में ही आएगा element तो कौन सबाल होगा हमारे पास second element या second period की तरह यह काम करता है ठीक है हाँ तो देखो next में अगर हम बात करें अगर हमारे पास अब next वाला यह वाला देखो global warming में हो रही है हाँ बताओ yes कौन सा होगा इसमें कौन से साही है इसमें option बताओ consider the following statement regarding compound which cause global warming X is a hydrocarbon A and B are neutral oxides of nitrogen C is blue colored gas and D is released as to as with oxygen identify correct statement about X A, B, C, D कौन वच्चा बता रहा है बताओ हाँ वही बताओ yes तुम कहरे हो कि तुमने सारी chemistry साही कर ली है अब ज़रा बताओ यह कौन सा answer होगा इसका बता रहे हो आप लोग इस question को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ठीक है home work के लिए देता हूँ आपके लिए night में डूण करके रखना करके रखना इसको सारे बच्चे फिर कल discuss करूँगा मैं बड़ा कर दिया है मैंने एक बार note कर लो ठीक है या click से photo कहीं सकते हो आ रहा है इतना बड़ा मुझे लग तो नहीं रहा दुवारा बड़ा कर देता हूँ यह आपका home work के है इसको आपको करना है जरह देखना थोड़ा मजा भी आएगा गूगल मूगल से मत करना साईए ठीक है बाकी book से करना dnf block का element का question है ठीक है तो हो जाएगा आपसे इसका photo click कर लो कल मुझे बताना कौनसा answer इसका है यह आपके home work है क्योंकि बच्चे जोगा कह रहे है कि हमने तो chemistry पूरी कर दिया है अब chemistry तो पूरी कर दिया है जरह देख तो लें हो भी रही है पूरी नहीं हो रही है चलो कौनसा वाला है हमरे पास यह है इसको कैसे solve करोगे बताओ distance कैसे करेंगे हम लोग एक ketone है एक LD है किस तरी कैसे distance होगा बताओ यह तो simple है अभी 12 में आया होगा बता सकता है कोई उच्चा कौन सवाल होगा देखो यहाँ पे अगर हम neutral FECL3 की बात करें तो यह किसको करने के लिए यूज होता है फिनॉल को ठीक है यह तो फिनॉल टेस्ट देता तो यह होगा नहीं tolerance reagent क्या होता है LD हाइड को करता है और failing को नहीं करेगा वो ketone को नहीं करेगा तो tolerance reagent test इसके लिए valid होगा ठीक है कौन सा वाला second वाला यह क्या होता है अच्छा इसमें तो एक साथ मैंने करवा रखें ठीक है ठीक है समझ गया इसमें total 45 portion है ठीक है अभी मुझे लग रहा है कि कोई बच्चा है भी नहीं है और हमने 20 तक कर लिया है लगवग next कर ली करेंगे क्योंकि एक भी बच्चा नहीं है तो जितना मुझे record करना था मैंने कल लिया है ठीक है अब interest नहीं ले रहे हो आप लोग तो क्या करें बताओ आज इतना ही बहुत है नहीं तो एक आद बच्चा तो सो गया होगा तो कोई नहीं आप सो आराम करो तब तक तब तक next कल morning में नहीं होगी फिर class ना थोड़ा देखना पड़ेगा एक बार चालो कोई बात नहीं आभी यहीं तक रहने दो तो फिर कल मिलते हैं आपके पास तब तक के लिए good night 20 questions हो गएं लगबख ठीक है कल मिलते हैं फिर